प्रभु ने एक और मौका हमको दिया, मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूँ। जैसा मैं हमेशा याद दिलाता हूँ, संडे इवनिंग लोग तमाम तरह के मनोरंजनों में समय निकालते हैं। ऐसे में समय अलग करके आप लोग यहाँ आए, जिसका मतलब है कि आप लोग आत्मिक जीवन के मामले में जानने के लिए काफ़ी उत्सुक हैं। इस तरह से आत्मिक जीवन के प्रति प्रभु आपने जो समर्पण दिखाया है, प्रभु आप सबकी मदद करें। यहाँ जितने लोग बैठे हुए हैं सब लोग आज शहर में जीवन बिताते हैं, लेकिन इसके बावजूद मैं इस बात को जानता हूँ कि सभी का जन्म अलग अलग गांवों में हुआ है और गांवों में जिनका जन्म हुआ है उन लोगों ने जानवर, पक्षी और उसके अलावा कीड़े मकोड़े वगैरह उनको बहुत पास से देखा है। सब लोग इसलिए इस बात को जानते हैं कि तितली अंडा देती है। तितली के अंडे से, जो कि आंख से देखना मुश्किल होता है, उस अंडे से उसका कीड़ा निकलता है जो धीरे धीरे बड़ा हो जाता है, आसपास के सारे पत्ते खा जाता है। हिंदी में हम लोग उस कीड़े को इल्ली बोलते हैं। वो कीड़ा जब उसका एक नियमित समय हो जाता है तो अचानक एक कवर में बदल जाता है। हिंदी में उसको जनरली शंखी कहा जाता है। वो कवर बस पौधे से अटैच वहाँ पर 3, 4, 5 दिन रहता है। कितने दिन रहता है ये मुझे नहीं मालूम है, अलग अलग तितलियों का अलग अलग समय है। लेकिन इस तरह से उसके अंदर रहने के कुछ दिनों के बाद अचानक वो जो शंखी है वो एक जगह से खुलता है। गांव में जिन्होंने जीवन बिताया है उन सब ने इस बात को देखा है। वो हल्के से खुलता है, उसमें से हल्का सा एक सर दिखाई देता है और कुछ नहीं है, हिलता हुआ आप देख सकते हैं। उसके बाद धीरे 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 संघर्ष करते हुए वो तितली उसके बाहर आती है। सबने देखा है, मेरा अनुमान है, मैंने तो बहुत देखा है। इवन यहाँ शहर में आके हम लोग जो सेटल हुए उसके बाद भी हमने देखा है, हमने अपने बच्चों को दिखाया है। जो लास्ट हमने अपने बच्चों को दिखाया था उसमें ऐसा ही हुआ था कि वाइफ बाहर गई और देखा तो कड़ी पत्ते का जो पौधा है उसमें ये कीड़ा रेंग रहा है। तो वाइफ वो पूरा का पूरा पोर्शन जो है काट के लाई और किचन में जो है एक पानी के बोतल में रख दिया। धीरे धीरे वो सारे पत्ते खाता चला गया और उसके बाद वो जो है शंख बन गया और उसमें से तितली निकली। हमने अपने बच्चों को प्रकृति के इस तरह के अद्भुत कार्यों को पास से दिखाने की बहुत कोशिश की है। आज से कई साल पहले की बात है, एक सज्जन ने जब ये देखा कि तितली को कितना संघर्ष करना पड़ता है उसमें से बाहर निकलने के लिए, तो उसने सोचा कि बाप रे, बेचारी तितली कितना संघर्ष करती है उसमें से बाहर आने के लिए, उसका जीवन थोड़ा सा आसान कर देना चाहिए। इसलिए उसने क्या किया कि एक शार्प ब्लेड लिया और जैसे ही वो 6 या 7 दिन के बाद वो शंख या शंखी जैसे ही हल्के से खुला, तो उसने क्या किया कि बाकी जो पोर्शन है उसको ब्लेड से काट के उसको पूरा खोल दिया, जिससे कि बिना संघर्ष के तितली को बाहर आना पड़े, आ सके। ऐसा ही हुआ, कोई संघर्ष नहीं करना पड़ा उसको, कोई दम नहीं लगाना पड़ा, वो ऊपर से खुल गया था, तितली एकदम से बाहर आई और बाहर आने के बाद इधर उधर थोड़ा सा उड़ी और उसके साथ तितली वहीं गिर गई और तितली वहीं मर गई। उसको बड़ा दुख हुआ, उसको लगा कि मैंने ब्लेड से जब वो काट के खोला था तब कहीं ऐसा तो नहीं कि तितली को चोट लग गई हो। उन्होंने अपने एक वैज्ञानिक मित्र को दिखाया, उन्होंने तितली को उठा पलट के देखा माइक्रोस्कोप से, बोला नहीं नहीं, तितली को तो कोई बात नहीं है, लेकिन इसके मसल्स जो हैं पूरी तरह से डेवलप नहीं हुए हैं। अच्छा ये तो बताओ कि ये तितली आई कहाँ से? तो उसने कहा वो मेरे घर में मैं वो पौधा तोड़ के लाया था, आप आके देख लीजिए। तो उन्होंने आके देखा तो वो बोले कि अच्छा, जिस शंखी में से तितली निकली है उसके ऊपर का पोर्शन मिसिंग है। तो वो बोला हाँ हाँ, ऊपर का पोर्शन वो नीचे पड़ा हुआ, मैंने उसको ब्लेड से काट के अलग किया था। तो ये सुन के वैज्ञानिक ने सर पे हाथ मारा कि अरे बाप रे, तुमने क्या किया, तुमने तो उस तितली को मार डाला। तो वो बोला मैंने कैसे मारा? तब उस वैज्ञानिक ने बताया कि तितली जब अपने उस शंख में से या शंखी में से संघर्ष करके बाहर निकलती है तो संघर्ष की जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया में उसके मसल्स मजबूत होते हैं, उसके पंख मजबूत होते हैं। और प्रभु ने इस तरह से संघर्ष करके बाहर निकलने की उस प्रक्रिया को उस तितली को परेशान करने के लिए नहीं रखा है, उसको दर्द देने के लिए नहीं रखा है, उसको मजबूत करने के लिए रखा है।
तब उस आदमी को समझ में आया कि तितली की मदद के लिए वो गया तो उसने तितली को मार डाला। प्रभु का वचन, पवित्र बाइबल जब अपन खोलते हैं तो इसमें इस तरह की बहुत सारी बातें मिलती हैं जहां पर प्रभु ने अपने बच्चों को उनके आत्मिक जीवन में मजबूत करने के लिए उनको जांचा, उनकी परीक्षा की, उनको संघर्ष में से जाने दिया। बाइबल की कहानियां मैं जो सुना रहा था, कहानियों से मेरा मतलब है हिस्ट्री या चरित्र। मैंने बताया था सबसे पहले प्रभु ने आसमान और पृथ्वी की सृष्टि की। उसके बाद एक बहुत ही सुंदर बगिया जिसमें सारी दुनिया के एक से एक अच्छे फल थे वो लगाया। आदम और हव्वा को वहां रखा, लेकिन आदम और हव्वा ने अपने लंघन के कारण, अपने पाप के कारण प्रभु के साथ जो संबंध था, जो रिश्ता था वो खो दिया। नग्नता के बारे में उनके जीवन में शर्म आने लगी। प्रभु ने उनको वस्त्र दिए और इस तरह से वो लोग आगे बढ़े। लेकिन मनुष्य जब बहुत बढ़ गया तो सबसे पहले तो आदम के बड़े बेटे ने छोटे बेटे की हत्या की। उसके बाद प्रभु ने उसको क्षमा किया। जब उसने क्षमा मांगी, क्षमा किया, सुरक्षा दी। मनुष्य सारी दुनिया में बहुत बढ़ गए। तो जिस तरह से करना था उसका बिल्कुल उल्टा मनुष्य करने लगे। तब नूह नाम के एक व्यक्ति के जमाने में एक बहुत बड़ा जल प्रलय आया था। जल प्रलय से प्रभु ने लोगों को बचाया एक बहुत बड़े जहाज के द्वारा। बचाने के बाद प्रभु ने कहा सारी दुनिया में फैल जाओ, लेकिन फैलने के बदले वो एक जगह रहने की कोशिश करने लगे। जब वो लोग एक जगह रहने की कोशिश किए तो प्रभु ने उनको फैला दिया। उसके बाद जब सारी दुनिया में करोड़ों लोग जनसंख्या हो गई, तब प्रभु ने एक व्यक्ति को अपने लिए चुना जो प्रभु के संदेश को पहचान कर ये संदेश आगे पीढ़ी पीढ़ी को सुनाएगा। उस व्यक्ति का नाम था इब्राहिम। इब्राहिम से प्रभु ने प्रॉमिस किया था कि मैं तुमको संतान दूंगा, और वो संतान इतनी अधिक बढ़ जाएगी, संतान की संख्या इतनी होगी कि जो आकाश के तारों को गिन सकता है या समुद्र में जो बालू है उसको गिन सकता है, वो तुम्हारी संतान को गिन सकेगा। लेकिन क्या हुआ, उसकी उम्र 60 हो गई, 70 हो गई, 80 हो गई, 90 हो गई, कोई संतान ना हुई। तब उन लोगों ने थोड़ा सा शॉर्टकट यूज किया, लेकिन प्रभु ने उसको सपोर्ट नहीं किया। फाइनली इब्राहिम जब लगभग 100 साल का था तब उसका पुत्र हुआ जिसका नाम था इसहाक। इतनी घटना हम पिछले महीनों में देख सके हैं।
आज बाइबल की पहली पुस्तक उत्पत्ति के 22वें अध्याय से मैं कुछ पद आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं, इसको ध्यान से सुनते रहें। इन बातों के पश्चात ऐसा हुआ कि प्रभु ने इब्राहिम से कहा, इब्राहिम की परीक्षा की, उससे कहा, इब्राहिम ने कहा, हे प्रभु मैं यहाँ हूं। प्रभु ने कहा, अपने पुत्र को याद रखें, 100 साल की उम्र में ये पुत्र हुआ था, कितने ही साल इंतजार करने के बाद ये पुत्र हुआ था। उस पुत्र के बारे में प्रभु ने कहा, अपने पुत्र को, अर्थात अपने एक लौते पुत्र इसहाक को, जिससे तू प्रेम करता है, संग लेकर मोरिया देश में चला जा और वहां उसको एक पहाड़ के ऊपर मैं जो तुमको बताऊंगा बलिदान कर दे। देखिए, कम से कम 40 या 50 साल इंतजार करने के बाद एक बेटा हुआ और उस बेटे के बारे में प्रभु कहते हैं कि उसको बलिदान करके चढ़ा दो। ये कोई आसान काम नहीं है। लेकिन मैं अपने भाई और बहनों को ये बात याद दिलाना चाहता हूं पवित्र बाइबल से कि प्रभु अपने बच्चों की परीक्षा लेते हैं और ये परीक्षा कई बार ऐसे बातों में प्रभु परीक्षा लेते हैं जो मनुष्य के सोचने से बाहर है। वो सोच नहीं सकता कि प्रभु इस तरह से मुझसे कहेंगे क्या। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया, जिस तरह से वो तितली संघर्ष करके बाहर निकलती है तो तितली मजबूत हो जाती है और हवा में स्वतंत्रता से उड़ती है, हमारे दिल को आनंद देती है, आपके दिल को आनंद देती है। इतना ही नहीं, वहाँ उस बगिया में जितने फूल हैं उसका रस पीती चली जाती है, तो उसके साथ साथ उन बीजों के अंदर जो कुछ प्रोसेसिंग होना है वो भी करती चली जाती है अनजाने। प्रभु ने इस तरह से रखा है। तितली के जीवन के एक पर्पस है, लेकिन वो लक्ष्य पूरा हो उसके लिए जरूरी यह है कि तितली संघर्ष करके बाहर निकले। इसी तरह से मेरे और आपके जीवन में प्रभु ने जो लक्ष्य रखा है वो लक्ष्य यदि पूरा होना है तो ये हमारे लिए जरूरी है कि प्रभु ने हमारे लिए जो संघर्ष रखा है हम उस संघर्ष में से होकर गुजरे। इब्राहिम के साथ तो ये बड़ा संघर्ष था, 40-50 साल इंतजार किए या 50-60 साल इंतजार करने के बाद एक बेटा हुआ, एक से ज्यादा बच्चे नहीं हुए, एक बेटा हुआ। और उस बेटे के बारे में एक दिन प्रभु अचानक बुला के कहते हैं कि तुम उसको मेरे लिए बलिदान चढ़ा दो।
बाप रे, यदि उसकी जगह पर मैं होता मैं क्या करता? इब्राहिम की जगह आप होते आप क्या करते? जरा ध्यान से देखें। लेकिन इब्राहिम ने एक बात अच्छी तरह से समझा, प्रभु ने दिया, जो दे रहा है वो यदि वापस ले ले तो उसको रोकने की कोशिश नहीं है, नहीं करना है। जो प्रभु ने कहा एग्जैक्टली बिल्कुल वही करना है। इब्राहिम ने क्या किया, तीसरे पद में हम देखते हैं, बहुत ही सुबह सुबह उठा और गधे पर काठी कस के दो सेवक और अपने पुत्र इसहाक को संग लिया और होम बलि के लिए, बलिदान चढ़ाने के लकड़ी की जरूरत पड़ती है, होम बलि के लिए लकड़ी चीर ली। तब उस स्थान की ओर चला जिसकी चर्चा प्रभु ने की थी। जरा उस पिता के हृदय के बारे में सोचिए, कितने साल तो इंतजार करना पड़ा और उसके बाद अब प्रभु कहते हैं कि उसको मेरे लिए बलिदान कर दो। लेकिन इब्राहिम को विश्वासियों का पिता, मतलब विश्वास करने वालों का पिता इसीलिए बोला जाता है कि उसने प्रभु की हर बात पर विश्वास किया। बस एक बार है जब उसका इतिहास जब हम पढ़ते हैं, सिर्फ एक बार है जब उसके मन में शंका आई, जब उसने कहा प्रभु अब इतने बूढ़े का बच्चा होगा क्या, मेरा जो दास है? नो। प्रभु ने कहा नो, तुमको एक संतान होगा, मैं दूंगा। तुम्हारी दासी का बेटा जो है वो तुम्हारा वारिस नहीं होगा। इस तरह से इंतजार, इस तरह से प्रॉमिस करने के बाद प्रभु ने इब्राहिम को संतान दी थी। लेकिन प्रभु ने जो कहा बिल्कुल वैसा का वैसा माना, इसीलिए इब्राहिम को विश्वासियों का पिता कहा जाता है। ठीक है। और ये प्रभु ने जहां जाने को बोला था वो कोई आसपास नहीं था। चौथे पद में हम देखते हैं, तीसरे दिन इब्राहिम ने आंख उठाकर उस स्थान को दूर से देखा जहां प्रभु ने उसको अपने बेटे को बलिदान करने के लिए बोला था। ये इतने दूर ले जाने के लिए प्रभु ने क्यों बोला? देखिए, प्रभु अपने बच्चों की परीक्षा लेते हैं और जब परीक्षा लेते हैं तो जिस आदमी का विश्वास जितना ज़्यादा स्ट्रांग होता है, प्रभु उतना ही ज़्यादा परीक्षा लेते हैं। 3 दिन और 3 रात उस समय ना तो साइकिल होते थे ना कार होते थे। और यहाँ जब अपन पढ़ते हैं तो इससे अनुमान लगता है कि एक या एक से ज़्यादा गधे रहे होंगे जिनके ऊपर पानी रहा होगा और बलिदान के लिए लकड़ी रही होगी और खाने के लिए खान पान का सामान रहा होगा और तंबू, रात को लेटने के लिए तंबू का सामान रहा होगा। दिन भर वहाँ की चिलचिलाती धूप में पैदल चले, पहले दिन चले, तो मन में शंका आना स्वाभाविक है। रात को जब लेटे तो हे प्रभु, एक तो बेटा आपने दिया हो, इसको आप वापस मांग रहे हैं। प्रभु चाहते थे कि उसके विश्वास की पूरी परीक्षा हो। पहला दिन चला, दूसरा दिन चला, तीसरा दिन चला, और तीसरे दिन सिर्फ वो स्थान देख पाए वो लोग जहां पर बलिदान चढ़ाना था। प्रभु जब परीक्षा लेते हैं तो कई बार बहुत कड़ी परीक्षा लेते हैं, ठीक है। तो वहां उन्होंने वो स्थान देखा तो उसके बाद उसने सबसे पहला काम किया सेवकों को अलग कर दिया, क्योंकि इब्राहिम को मालूम है कि उसके विश्वस्त सेवक यदि वो अपने बेटे को बलिदान करने की कोशिश करेगा तो सारे के सारे सेवक उसको रोक देंगे कि हे मालिक, आप ये क्या कर रहे हैं। उसने अपने सेवकों से कहा, गधे के पास ही ठहरो, ये लड़का और मैं वहां तक जाकर दंडवत करके तुम्हारे पास लौट आएंगे। गधे को भी नहीं ले गया। इब्राहिम ने होमबलि की लकड़ी लेकर अपने पुत्र इसहाक पर ला दी। कितना उसने अपने दिल को कड़ा किया था। छुरी को अपने हाथ में लिया, दोनों एक साथ चल पड़े पहाड़ के ऊपर। इसहाक ने अपने पिता इब्राहिम से कहा, हे पिता, देखिए आग है, लकड़ी है, लेकिन होम बलि के लिए भेड़ कहां है? मैं ये आपको बताना चाहता हूं, मैं एक पिता हूं और इस घटना को जब मैं उस घटना के बारे में सोचता हूं तो अचानक शौक लगता है, अचानक दिल को सदमा लगता है। बिल्कुल यही बात इब्राहिम के साथ हुई होगी कि अब तो उसकी उम्र 100 से भी ज्यादा है। मतलब इब्राहिम का लड़का इतना बड़ा हो गया है कि बलिदान के लिए लकड़ी अपने कंधे पे लाद के आगे जा सकता है। उसकी क्या उम्र हो गई होगी? कम से कम 10-15 साल तो उम्र हो गई होगी। शहर के लड़के तो 10-15 साल की उम्र में भी इतनी लकड़ी नहीं अपने ऊपर ले जा सकते, लेकिन गांव के लड़के इन चीज़ों के आदी होते हैं। तो एक मान लीजिए एक 15 साल की उम्र है, मैं अनुमान लगा रहा हूं। तो अब तो इब्राहिम की उम्र शायद 115 या 120 साल हो गई होगी। 120 साल का आदमी अपने बेटे को लेके जा रहा है। बेटा अचानक एक प्रश्न पूछता है जो उसके दिल को, उसके हाथ में जो छुरी है ना, ऐसा लगता है जैसे वो छुरी उसके दिल में किसी ने उतार दी हो कि लकड़ी है, आग है, बलिदान के लिए जानवर कहाँ है? क्या जवाब देंगे? क्या बेटे को ये बताएंगे कि बेटा तुम्हारा बलिदान करने जा रहे हैं? बेटे को बताएंगे तो बेटे का रिएक्शन क्या होगा, मतलब उसकी प्रतिक्रिया क्या होगी? बेटा यदि बलिदान के लिए मना कर देता है तो क्या होगा? इसलिए इब्राहिम ने उसको डायरेक्ट जवाब देने के बदले बहुत ही एक इनडायरेक्ट जवाब दिया। जवाब ये था, मेरे पुत्र, पुत्र नहीं, मतलब उसका दिल भर आया, इब्राहिम का दिल भर आया। उसने कहा मेरे पुत्र, प्रभु भेड़ का उपाय स्वयं करेंगे। मैं ये बात याद दिलाना चाहता हूं कि अपने स्वयं के बेटे या बेटी की मृत्यु को देखना जीवन में बहुत कठिन बात है। और मैं ये बात बहुत ही भावना के साथ बोल रहा हूं क्योंकि मेरे साथ कम से कम एक ऐसी घटना हुई है जब जरा सी गलती से मेरे बेटे की जान जा सकती थी। यह घटना इवन मेरी वाइफ को नहीं मालूम है। हम दोनों आज से सालों पहले जब किसी कार्य के लिए दक्षिण की तरफ गए थे तो तिरुवल्ला नाम की जगह पर हमको प्लेटफॉर्म क्रॉस करना था। प्लेटफॉर्म क्रॉस करने के लिए थोड़े से क्षण बचे थे, दूर से रेलगाड़ी आती हुई नजर आ रही थी। ऑफ कोर्स बेटा मजबूत था, स्ट्रांग था, इसलिए मैं और बेटा दोनों दौड़ के हम दोनों प्लेटफॉर्म क्रॉस करके गए, क्योंकि तिरुवल्ला में प्लेटफॉर्म नीचा है, आराम से क्रॉस कर गए। उसके एक मिनट के बाद ट्रेन आई, हम लोग ट्रेन पे चढ़ के आ गए। बाद में मैंने बैठ के उस बात के बारे में विचार किया कि आज हमने क्या किया। मान लीजिए कि प्लेटफॉर्म क्रॉस करते समय मेरा पैर फिसल जाता तो बेटे को मेरी मृत्यु देखनी पड़ती, और यदि बेटे का पैर फिसल जाता तो मुझे बेटे की मृत्यु देखनी पड़ती। उस घटना के मैं इन दिनों अपने पुराने जीवन को एक एक करके जब विश्लेषण करता हूं तो बार बार वो घटना मुझे याद आती है कि उस दिन मार्जिन था हमारे हाथ में, काफी मार्जिन था, और इसलिए हम लोग दौड़ के प्लेटफॉर्म क्रॉस हुए। लेकिन इतने मार्जिन के होते हुए भी रिस्क लेना जरूरी था क्या? नहीं था। आज यदि मैं उसकी जगह पर हूं तो मैं कहूंगा कि ट्रेन को जाने दो, या प्लेटफॉर्म के बिना हम दूसरी तरफ से ट्रेन में चढ़ जाएंगे। संघर्ष ज्यादा होगा लेकिन सुरक्षा भी ज्यादा होगी।
जब जब मैं उस घटना के बारे में सोचता हूं तो अचानक मुझे याद आता है, उस दिन या तो मैंने अपने आप को मार दिया होता या अपने बेटे को मार दिया होता, क्या होता। शौक, इस उम्र में बार बार उस घटना को याद करके मन में शौक आता है। तो इस बेटे ने जब अपने बाप से पूछा कि फादर, पिताजी, जानवर कहाँ है, उनके दिल में रियली वो छुरी चल गई। लेकिन प्रभु पर जो विश्वास था उसके कारण इब्राहिम ने बहुत ही समझदारी के साथ जवाब दिया कि प्रभु इंतजाम करेंगे। 9वां पद, वे लोग जब उस स्थान को पहुंचे जिसे प्रभु ने उनको बताया था, इब्राहिम ने वहां वेदी बनाई। उसके बाद की घटना जरा देखें। अपने पुत्र इसहाक को बांधकर वेदी की लकड़ी के ऊपर रख दिया। उस पिता के हृदय के बारे में जरा सोचें। फिर इब्राहिम ने हाथ बढ़ाकर छुरी को लिया कि अपने पुत्र को बलि करे। प्रभु अपने बच्चों को कठिन से कठिन परीक्षा में होकर गुजारते हैं। इसके पीछे प्रभु का एक लक्ष्य है। प्रभु चाहते हैं कि इन परीक्षाओं से जब हम गुजरते हैं तब प्रभु पर पूर्ण विश्वास रख के उन बातों से संघर्ष करने के द्वारा हम अपने आत्मिक जीवन में और मजबूत हो जाएं। उसने छुरी ली, मतलब बिल्कुल वो बलिदान करने जा रहा था। तब प्रभु के दूत ने स्वर्ग से उसको पुकार के कहा, हे इब्राहिम, हे इब्राहिम, दो बार, जिससे कि एक बार बुलाने पर बाई चांस मान लो ना सुना, क्योंकि उसका सारा ध्यान तो यहां है, बाई चांस ना सुना हो, इसलिए हे इब्राहिम, हे इब्राहिम। समझ गया इब्राहिम, समझ गया कि प्रभु के दूत ने बुलाया है। उसने कहा, मैं यहां हूं। प्रभु का जवाब था, बालक पर हाथ मत बढ़ाओ, उसके साथ कुछ मत करो, क्योंकि तुमने अपने एकलौते पुत्र को भी बचा कर रखने की कोशिश नहीं की, इसलिए मैं जान गया हूं कि तुम मेरा भय मानते हो। देखिए, प्रभु नरबलि नहीं चाहते, प्रभु नरबलि पसंद नहीं करते, प्रभु उसको सपोर्ट नहीं करते हैं। और प्रभु को उस बच्चे की बलि नहीं चाहिए थी। प्रभु को क्या चाहिए था? प्रभु इब्राहिम के विश्वास को जांचना चाहते थे और उस विश्वास को खींचकर जितना मैक्सिमम खींच सकते हैं खींच कर देखना चाहते थे। वो कहते हैं ना कि वो रबर बैंड को खींचो, लेकिन इतना मत खींचो कि वो टूट जाए। प्रभु भी हमारे विश्वास को कई बार इतना खींचते हैं कि बस टूटने के पास है, लेकिन टूटा नहीं। उस समय प्रभु उसको छोड़ देते हैं। एग्जैक्टली यही प्रभु ने इब्राहिम के साथ किया। खींचा, इतना खींचा जितना इस संसार में किसी भी व्यक्ति के साथ खींचा नहीं जा सकता। और जब मैक्सिमम खींच गया तो प्रभु ने एकदम से छोड़ दिया, बोला स्टॉप, रुको, मुझे वो उस बच्चे का जीवन नहीं चाहिए, मुझे तुम्हारा विश्वास देखना था और तुम्हारा विश्वास देख लिया। यही तो कारण है कि बाइबल में इब्राहिम को एक विशेष नाम दिया गया है। देखिए, हर एक अपने गांव में कुछ बच्चे होते हैं जिनको कुछ ना कुछ विशेष नाम होते हैं। अलग अलग लोगों को अलग अलग नाम दिए जाते हैं। जैसे किसी बच्चे का दांत यदि बहुत बड़ा है तो उसके सारे साथी लोग जो उसको सिर्फ दांत कहते हैं या दांत वाला कहते हैं। इस तरह से लोगों का मजाक उड़ाते हुए नाम बोला जाता है। लोगों की तारीफ में भी उनको नाम दिया जाता है, उनकी प्रशंसा में, उनके विशेष गुणों को बताने के लिए। और प्रभु ने स्वयं प्रभु के वचन में इब्राहिम को एक नाम दिया है। वो नाम क्या है, या इसको हिंदी में सही कहे तो उपनाम कहा जाता है, नाम के साथ जो होता है। इब्राहिम का उपनाम क्या है? विश्वास करने वालों का पिता। विश्वास करने वालों का पिता वो कैसे बना? प्रभु ने उससे जो कहा, हर स्टेप उसने वैसा का वैसा किया। प्रभु ने कहा, इस संपन्न शहर को छोड़कर मैं तुमको जो बताऊंगा उस जगह चले जाओ, तो जंगलों में, मरुभूमि में मारा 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 फिरता हुआ वो चल दिया। क्यों? इसलिए कि उसने प्रभु पर विश्वास किया। बाद में प्रभु ने कहा कि देखो, इतने साल इंतजार करने के बाद मैंने तुमको जो पुत्र दिया है उसको बलिदान करो, तो तैयार हो गया। प्रभु ने उसको स्टॉप किया, इसलिए कि प्रभु को मनुष्य बलि नहीं चाहिए थी, प्रभु को तो विश्वास जांचना था। इब्राहिम विश्वासियों का पिता हुआ। और उसके बाद क्या हुआ? 13वें पद में हम देखते हैं, इब्राहिम ने देखा कि पीछे एक भेड़ झाड़ियों में फंसा हुआ पड़ा है। इब्राहिम ने उस भेड़ को लिया और प्रभु के लिए बलिदान चढ़ाया, और बलिदान चढ़ाने के बाद बाप बेटे अपने रास्ते पर चल दिए। लेकिन घटना यहां पर समाप्त नहीं होती है।
15वें पद में हम देखते हैं, प्रभु के दूत ने दूसरी बात स्वर से इब्राहिम को पुकार कर कहा, प्रभु की वाणी है, मैं ये शपथ खाता हूं, तुमने जो काम किया है कि अपने पुत्र वरन अपने एकलौते पुत्र को भी नहीं रख छोड़ा, इस कारण मैं निश्चय तुमको अनुग्रह दूंगा। कैसा अनुग्रह? तुम्हारे वंश को आकाश के तारों के समान कर दूंगा, समुद्र के बालू के जो कण हैं संख्या में उनके समान कर दूंगा। तुम्हारा वंश अपने शत्रुओं के नगरों का अधिकारी होगा, पृथ्वी की सारी जातियां अपने को तेरे वंश के कारण धन्य मानेंगी, क्योंकि तुमने मेरी बात मानी है। इसमें से कम से कम एक बात मैं और आप या मेरे और आपके जीवन में लागू होती है। मैं और आप यहूदी नहीं हैं, हम लोग इजरायली लोग नहीं हैं, लेकिन आज हम में से हर व्यक्ति इब्राहिम को क्यों याद कर रहा है? इसलिए कि प्रभु ने कहा दुनिया की सारी जातियां तेरे कारण धन्य होंगी। इब्राहिम के द्वारा उनका पुत्र इसहाक हुआ, इसहाक के द्वारा याकूब हुआ, और इस तरह से संतानें होती चली गई। बाद में दाऊद राजा, दाऊद महान राजा हुए और उनके परिवार में एक महान व्यक्ति पैदा हुआ, जिस व्यक्ति के बारे में पिछले 3 हफ्ते उनकी पैदाइश का इतिहास हमने देखा था। किस तरह से एक गौशाले में उनका जन्म हुआ, किस तरह से चरनी में रखे गए, किस तरह से गडरियों ने आकर उनकी आराधना की, और किस तरह से उसके 2 साल के बाद विदेशों से काफ़ी सारे विद्वानों ने आकर तारा देखकर प्रभु जहाँ थे वहाँ आकर दर्शन किया और प्रभु को भेंट चढ़ाई और चले गए। प्रभु के जीवन के बारे में अभी और भी बहुत सारी बातें हैं जो हम एक एक करके देखेंगे। उस प्रभु के कारण मुझे और आपको अनुग्रह मिला है। लेकिन वो प्रभु किस परिवार से आए? इब्राहिम के परिवार से आए। और इसलिए जब प्रभु ने कहा था कि तुमने मुझ पर जो विश्वास किया है उसके कारण तुम्हारे द्वारा सारी दुनिया की सारी जातियां अनुग्रह पाएंगी, तो मेरे और आपके जीवन में अनुग्रह आया है प्रभु यीशु के द्वारा। जो कि इब्राहिम को प्रभु ने जो प्रॉमिस किया था, वो प्रॉमिस, वो जो वाचा है, वो वाचा मेरे और आपके जीवन में पूरी हुई है। मेरे जीवन में पूरी हुई है क्या? जी हाँ।
मैं इसके पहले भी ये बात बता चुका हूं कि जब मैं 5 साल का था तब मैंने अपने पिताश्री से पूछा कि पिताजी, नया जीवन पाने के लिए मुझे क्या करना है? मेरे पिताजी ने यूहन्ना के शुभ संदेश में से 3रे अध्याय का 16वां पद मुझे पढ़ के सुनाया। प्रभु ने इस संसार से इतना प्रेम किया कि उन्होंने अपना एकलौता पुत्र दे दिया, जिससे कि जो कोई उस पुत्र पर विश्वास करे वह नाश न हो बल्कि हमेशा हमेशा का जीवन पाए। मेरे फादर ने मुझे बताया कि बेटे, इस संसार में जिसने भी जन्म लिया है वह पापी है, पाप की सजा नरक है, लेकिन प्रभु यीशु ने तुम्हारी सजा भुगत ली। इस कारण यदि तुम प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण करोगे तो नव जीवन पाओगे। तुम पाना चाहते हो क्या? मैंने कहा हाँ डैडी, मैं पाना चाहता हूं। तब जैसा मेरे पिताजी ने कहा था वहीं पर घुटने टेक कर मैंने आसमानी ईश्वर से यह बात मानी कि प्रभु मैं पापी हूं, पाप से मुक्ति पाना चाहता हूं, और मैं जानता हूं कि प्रभु यीशु ने मेरे लिए अपना जीवन दिया और मैं उस प्रभु के बलिदान को ग्रहण करता हूं। और जिस क्षण मैंने प्रभु को ग्रहण किया उस समय मेरे जीवन में वो नवजीवन, वो नया जीवन आ गया जो मुझसे कोई भी छीन नहीं लेगा। और मुझे इस बात का यकीन है कि यदि मैं आज इस संसार को छोड़ जाऊंगा तो मैं प्रभु के साथ होऊंगा। और मुझे इस बात का भी यकीन है कि जिस तरह से प्रभु ने प्रॉमिस किया था कि मैं दोबारा आऊंगा, तो जब प्रभु दोबारा आएंगे तो मुझे एक नया शरीर देंगे। देखने में ऐसा होगा लेकिन नश्वर नहीं होगा। इस शरीर की कोई कमजोरी उसमें नहीं होगी, ना तो बीमारी होगी, ना दर्द होगा, ना मुझे चश्मा लगाना पड़ेगा, आंख कमजोर नहीं होगा, ना ही मुझे दवाएं खानी पड़ेंगी। ये प्रभु की करुणा है। किसके द्वारा यह अनुग्रह आया मेरे जीवन में? इब्राहिम की संतान प्रभु यीशु के द्वारा। तो जब प्रभु ने इब्राहिम से कहा, इब्राहिम तुम्हारे विश्वास के कारण मैं तुमको अनुग्रह दूंगा और सारी दुनिया के सब लोग तुम्हारे द्वारा अनुग्रह पाएंगे, मैं उस अनुग्रह को पा चुका हूं। यहाँ जो भाई बहन बैठे हुए इनमें से कई लोगों ने उस अनुग्रह को पाया है, और यह अनुग्रह जिन्होंने नहीं पाया है उनका भी हो सकता है। यदि आप इस अनुग्रह के बारे में नहीं जानते, प्रभु यीशु के द्वारा जो नव जीवन है उसके बारे में नहीं जानते, तो इस मीटिंग के बाद मुझसे बात कीजिए, जेफरी से बात कीजिए, ब्रदर आइब से बात कीजिए, पीछे जो ब्रदर एबल बैठे हैं उनसे बात कीजिए। बहनों में से भी कई लोग आपको समझाने के लिए तैयार हैं नवजीवन क्या है, उसको कैसे पाया जा सकता है। उसको निश्चित रूप से पाने के बाद ही यहाँ से जाएं।
तो मैं जो आज तीन बातें आप लोगों को बताना चाहता था वो तीन बातें इस तरह से है। यदि आप प्रभु की संतान हैं, यदि आप प्रभु के बच्चे हैं, तो आपके जीवन में परीक्षा जरूर आएगी। यदि वो सुंदर सी तितली उड़ने के लिए बल और स्फूर्ति पाना चाहती है तो उसको संघर्ष करना पड़ेगा। उसी तरह से यदि प्रभु की संतान, प्रभु का कोई बच्चा अपने जीवन में अनुग्रह पाना चाहता है तो जीवन में उसको इस तरह की परीक्षा से होकर गुजरना पड़ेगा। नंबर 2, वो परीक्षा देखने में बड़ी असाध्य परीक्षा होगी, लेकिन यदि हम अपने आप को प्रभु को समर्पित कर देंगे तो बचाव प्रभु स्वयं करेंगे। और तीसरी बात यह है कि जब प्रभु हमको परीक्षा में से होकर गुजारते हैं और यदि हम उस परीक्षा में विजयी हो जाते हैं तो उस विजय के द्वारा प्रभु हमको अनुग्रह देंगे, जो हमारे संपर्क में आते हैं उनको अनुग्रह देंगे, बल्कि सालों सालों तक, सैकड़ों साल तक कई बार मेरे और आपके कारण दूसरों को अनुग्रह मिलेगा। ऐसा हो सकता है कि जी हाँ, मेरे लाइफ में, मेरे जीवन में सबसे ज्यादा अनुग्रह मुझे जिन लोगों से मिला है उनमें से एक व्यक्ति, उनका नाम है रॉबर्ट डिक विल्सन। आज से दसियों साल पहले उनकी मृत्यु हो गई। मैंने उनको नहीं देखा है, मैंने सिर्फ उनका एक चित्र देखा है। उस व्यक्ति के द्वारा मुझे कैसे अनुग्रह मिला? वो व्यक्ति कम से कम 50 भाषाओं का जानकार था, 50 लैंग्वेजेस बोलता था और कम से कम 50 और लैंग्वेज पढ़ लेता था। उस पंडित ने जो किताबें लिखी हैं, जब मैं कॉलेज में पढ़ता था और अपने विश्वास के साथ बड़ा संघर्ष करता था, तब इस विद्वान की पुस्तकें मेरे हाथ में लगी। उनको पढ़ा तो ओफ, मैंने रियलाइज किया कि इतना बड़ा पंडित वो यदि प्रभु पर विश्वास कर सकता है तो मुझ जैसा नादान व्यक्ति क्यों नहीं कर सकता है। मैंने नहीं देखा है उस व्यक्ति को, न ही फिलहाल पृथ्वी पर देख पाऊंगा। उसका अनुग्रह मुझे मिला क्या? यस, उस व्यक्ति से मेरे जीवन में अनुग्रह है। यदि प्रभु के रास्ते पर आप चलेंगे तो पहले तो आपको अनुग्रह मिलेगा, नंबर 2 आपके परिवार के लोगों को, नंबर 3 आपके मित्रों को, नंबर 4 आपके मंडली के लोगों को, नंबर 5 आपके समाज के लोगों को, नंबर 6 ऐसे लोगों को जिन्होंने कभी आपको नहीं देखा है, इन सबको अनुग्रह मिलेगा।
ये तीन बातें हैं जो मैं आपको याद दिलाना चाहता था। इसके साथ साथ एक चीज़ और आपको मैं नोट करवाना चाहता हूँ। बाइबल का इतिहास हम धीरे धीरे स्टडी करते जा रहे हैं, अध्ययन करते जा रहे हैं। प्रभु ने अदन की जो सृष्टि की थी वहाँ से एक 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 करके हम बाइबल में जो इतिहास मिलता है उसमें इब्राहिम तक आ गए हैं, बल्कि उन्होंने अपने बेटे का जो बलिदान किया था वहाँ तक आ गए हैं। प्रभु ने मदद की तो इस तरह से पूरे इतिहास हम प्रभु यीशु के समय तक कवर करते चले जाएंगे। और मुझे यकीन है कि ये सारे क्लासेस जो अटेंड करेंगे उसके लिए बाइबल एक खुली पुस्तक बन जाएगी, क्योंकि ये इतिहास हम बाइबल से पढ़ते हैं और इतिहास एक बार समझ जाते हैं, वो लिंक समझ जाते हैं, तो बाइबल को पढ़कर समझना आसान हो जाता है। तो आज हमने इतिहास भी देख लिया, इतिहास के पाठ भी देख लिए। इन बातों को अच्छी तरह से समझने के लिए और इनके द्वारा अपने अपने आत्मिक जीवन में अनुग्रह पाने के लिए प्रभु आप सबकी मदद करे।